दिल्ली जाने के लिए अड़े हुए हैं तो वो समझ से परे की बात है कि किसलिए दिल्ली जाना चाहते हैं ऐसा लगता है कि इनका मकसद कुछ हो रहा है पूरी तरह से तैयारिया हैं हम शांती भंग नहीं होने देंगे और मेरा तो इनको यह कह रहा है कि यह अपनी काल को विड्रा करें वापस लें अपनी काल को और बातचित के लिए अभी भी मुंडा जी कह रहे था हैं सरकार खुद पहली बार है, कि दिल्ली से चल के यहां आई है, तो दिल्ली में जाकら किसको सुनाना चाए है। कई सीं कार मईांटर्स पर कहा से पर हमारे जो अधिकारी नियुम्हत पर अधिकार है। देखे ऐसा बादचित करने से ही होता है और बादचित सरकार कर रहे हैं सरकार कहीं भी बादचित से भागे रहे हैं हम मंत्री ची तो बार बार कहरे हैं turned बहुत सारे मिंगοव इंवत्र शहमती बनी BT है पर पूरी तरह से तैयारिया है आम शांती भंग नहीं होने देंगे और मेरा तो इनको ये कहना है कि ये अपनी काल को विड़ा करें वापस लें अपनी काल को और बातचीत के लिए अभी भी मुंडा जी कह रहे हैं बार बार सरकार कह रही है कि हम तैयार हैं तो बातचीत सही हल निकलेगा कोई दिल्ली पर जहां हर्याने पर हमला करके तो हल निक कोई बिलकुल हमारे जो अधिकारी है पूरी तरह से नियंतरन रखे हुए बाचित करने से ही होता है और बाचित सरकार कर रही है सरकार कहीं भी बाचित से भागे लई है मंतरी जी तो बाचित आगे भी चल सकती है बहुत सारे बिंदों पर सहमती बनी भी है पर अब समय सिमा रखके करना और कर्जमाफी के उपर किसान नाराथ देखल की बाचित देखिए ऐसा है ये तो जो लोग बाचित में शामिल हुए वो ही सही स्थिटी बता सकते है झाल झाल